इसमें आप HFCL का UBR इसमें डालिएगा तो इसमें काम नहीं करेगा यह हम लोग का तीन चार वायर होता है यह ग्राउंडिंग जो किसी तरह ठंड रिंग होना से यह बचाता है और यह हो गया पावर केबल और यह हो गया केटिस केबल इसको लाइन केबल भी बोलते हैं और केटिस केबल भी बोलते हैं और सीरियल केबल भी बोलते हैं यह जो 20 से जो आता है यह हम लोग का L2 सुच में जाता है और किनारे में जो होता है यह जाता है मेरा UBR के पास जाता है तो कभी भी काम करने से पहले केबल को अच्छा से चेक करना है कि केबल कहा जाना चाहिए और किस जगह पर जुड़ा हूआ जैसे मेरे लाए है रहा हमेशा यूह होना चाहिया बिच्था ये सो ओपर से अचांग की और से घुजा दिजेगा तो ऊपर से जाने से ये दिक्कत है कि श dłह पर जो हम लोग का केबल का फुरू मेरा डिवास के अंदर जाएगा तो यह पानी जाने से खराब हो सकता है इसलिए हमेसा केबल को राउटेट करके इस तरह जो रोटेट किया हुआ ही केट्स केबल जो यूबियार से आया हुआ है जो रोटेट होने के बाद आप देख सकते हैं कि केबल पीओए के अंदर गया जो नीचे से गया ताकि इसमें पानी ना गुशे निसीला इस तरह बनाया जाता है अब कभी भी इस केबल को ऐसे नहीं कि पास ले जाया गया है आप देख सकते हैं एक सी फाइबेक्स का यूबियार है जो की पॉल पे लगा हुआ है अब किसी तरह आईसा नहीं कि आप यहां पर कभी यह गलती नहीं करना है कि हम इसको हचेप सील का प्योई देना है और इसमें लगा देना है कभी विध्यान से देखना है दोस्तों कभी भी थैंक्यू दोस्तों